इंसानियत में है दम वंदे मातरम, ऊपर वाले में बड़ा है दम वंदे मातरम। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल, स्वागत है आपका मेरे चैनल बॉलीवुड। जी हाँ, तो जो अभी अभी आपने सुना इंसानियत में बड़ा है दम वंदे मातरम, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ भैया, ये बोल रहे हैं Salman Khan. जी हाँ दोस्तों, बड़े इंतजार के बाद कल Salman Khan की Movie Kisi ka Bhai Kisi ki jaan रिलीज हो चुकी है। लेकिन पहले ही लाइन में मैं आपको बोल दे रहा हूं कि भैया अगर आपके पास बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा टाइम है और बस सिर्फ आपको जाके Salman Khan को देखना है, जो कि अभी तक की उनकी सबसे बेकार एक्टिंग है, तो आप जाके ये Movie देख सकते हैं। जब मैंने ये Movie देखी तो भैया Salman Khan का एक सीन होता है इमोशनल, जहां पे वो Salman Khan रो रहे हो और मेरे मुंह पे स्माइल रहती है। और साथ में बात की जाए Salman Khan ने इस Movie में जो नए स्टार लॉन्च किए हैं उनकी, तो वही Salman Khan ने अभी तक की उनकी सबसे बुरी एक्टिंग की है, लेकिन उससे भी बेकार एक्टिंग की है इनके छह ही स्टारों ने जिनको कि इस Movie के जरिए लॉन्च किया गया है। राघव जुयाल, जस्सी गिल, सिद्धार्थ निगम, Shahnaz Gill, पलक तिवारी और एक और कोई लड़की है जिनका कि मुझे नाम ध्यान नहीं आ रहा है, उन्होंने भैया इन्होंने इतनी ओवर एक्टिंग की है, इतनी ओवर एक्टिंग की है कि इन्हें देखने के बाद ये लगता है कि इससे अच्छा तो कोई सा मैं सास बहू वाला सीरियल देख लेता। भैया एक जगह पर Salman Khan का डायलॉग होता है जिसमें कि वो Pooja Hegde के भाई दग्गुपति Vyankatesh से कहते हैं कि इनके लिए तो हम जान भी दे देंगे, बाद में कहते हैं खुशी खुशी। तो जैसे ही एक बार Salman Khan कहते हैं खुशी खुशी, उसके बाद राघव जुयाल कहते हैं खुशी खुशी, उसके बाद सिद्धार्थ निगम कहते हैं खुशी खुशी, फिर जस्सी गिल कहते हैं खुशी खुशी। तो कुछ ऐसा ही लगता है भैया जब टीवी सीरियल्स में होता है कि एक डायलॉग को बोलते हैं क्या क्या क्या, तो कुछ इसी तरह की फीलिंग्स आ रही थी। तो कुल मिलाकर साढ़े तीन साल बाद Salman Khan ने कर ली है बड़े पर्दे पर वापसी। खैर इसे वापसी तो नहीं कहा जाएगा, ये सिनेमा प्रेमियों के लिए हो सकती है सापसी। इस पिक्चर को सिर्फ और सिर्फ भाईजान के कट्टर फैंस ही देख सकते हैं, क्योंकि किसी और के लिए इस फिल्म में भाईजान को देखना एक महान खतरनाक काम हो सकता है। तो वहीं इस फिल्म में अगर कुछ अच्छी बातें बताऊं तो इस फिल्म में Pooja Hegde ने अच्छा काम किया है, उन्होंने अपने काम से दर्शकों को बिल्कुल भी बोर नहीं किया है। वहीं साथ ही साथ में Vyankatesh ने भी काफी अच्छा काम करके दिखाया। और अगर सबसे अच्छे काम की बात की जाए तो यहाँ पर सबसे अच्छा काम किया है सतीश कौशिक जी ने, जिनके कॉमिक टाइम के बारे में हम सब पहले से ही जानते हैं और उन्होंने इसी का मुजाहिरा इस फिल्म में भी पेश किया है। खैर इस Review में आगे कई सारे स्पॉयलर्स हो सकते हैं, तो चलिए हम भी शुरू करते हैं और क्या कुछ है इसमें हमारे लिए जानने के लिए, हंसने के लिए, गुदगुदाने के लिए। तो भैया अक्सर हम रिव्यूज में बात करते हैं एक्टिंग की बाद में, लेकिन आज सबसे पहले उसी पर बात कर लेते हैं, क्योंकि बुरी बातें अगर पहले बोल देते हैं तो बाद में थोड़ा मक्खन लगाया जा सकता है। हालांकि इसमें अच्छी बातें तो है ही नहीं तो मैं आपको मक्खन लगाऊं कोई नहीं। Salman Khan के तीन भाई है, लव, इश्क और मोह। नाम पर ध्यान दीजिएगा, लव, इश्क और मोह। तो इसमें लव बने हैं सिद्धार्थ निगम, इश्क के रोल में है राघव जुयाल और मोह का किरदार निभाया है जस्सी गिल ने। इन तीनों ने ही भर भर कर ओवर एक्टिंग की है। वैसे ही इनकी तीनों की ही प्रेमिकाएं Shahnaz Gill, पलक तिवारी और विनाली भटनागर के साथ भी ऐसा ही कुछ है। इतनी ओवर एक्टिंग आपको बीमार, बहुत बीमार और बहुत बीमार बनाने के लिए काफी है। यदि ये लोग कोई कपड़ा होते तो इन्हें निचोड़ा जाता तो पाँच सौ लीटर वाली टंकी इनकी ओवर एक्टिंग की तरलता से भर जाती।
इन लोगों से अच्छी एक्टिंग तो salman khan ने की है। ये मैं तब कह रहा हूं जब कि salman khan ने अभी तक की उनकी सबसे बेकार एक्टिंग की है, जो कि इन छह ही लोगों से अच्छी है। फिल्म में salman khan के दो तीन इमोशनल सीन हैं। जब वो रोते हैं तो आप में रोने की नहीं हंसने की इच्छा जागृत होती है। भरोसा नहीं होता है कि ये वही आदमी है जिसने बजरंगी भाईजान में काम किया है। हालांकि ये वही आदमी है जिन्होंने रेस थ्री में भी काम किया है। Pooja Hegde ने अपने किरदार के साथ में फुल फाल न्याय किया है। उन्होंने दर्शकों पर अन्याय बिल्कुल भी नहीं किया है। उनको फिल्म में स्क्रीन टाइम भी ठीक ठाक मिला है। उनके भाई बने Vyankatesh ने भी बढ़िया एक्टिंग की है। उनके लिए ऐसे किरदार मक्खन की तरह होते हैं। उनकी पत्नी बनी भूमिका चावला इतने सालों के बाद में उन्हें देखकर अच्छा लगा है। अभिमन्यु सिंह जैसे अच्छे एक्टर से भी farhad samji ने बुरी एक्टिंग करवाने में कामयाबी प्राप्त कर ली है। तो बॉक्सर विजेंद्र सिंह क्या ही एक्टिंग करेंगे। सबसे बढ़िया काम किया है सतीश कौशिक जी ने। उनकी कॉमिक टाइमिंग कमाल की है, बताने की जरूरत नहीं है। यहाँ भी उन्होंने उसी का मुजाहिरा पेश किया है। अब जरा लिखाई पर भी बात कर लेते हैं। माने कि क्या ही लिखाई की है भाई। जब तुम्हें सच का पता चलेगा तो तुम सच सुन नहीं पाओगे। अरे ये मैं नहीं कह रहा हूं, पिक्चर का एक डायलॉग है। ऐसे भयानक क्रिंज डायलॉग की इसमें भरमार है। salman khan खुद भी लिखते हैं तो इससे अच्छी स्क्रिप्ट लिखते हैं। वंदे मातरम लिखने वाले बंकिम चंद्र चटर्जी इस फिल्म को देखने के बाद कहते हैं ये धरती रहने के लायक नहीं बची भैया। बात बात पर फिल्म में सुनने को मिलता है इंसानियत में दम, वंदे मातरम, ऊपर वाले में बड़ा है दम, वंदे मातरम। माने क्यों भाई, हम पर करिए थोड़ा रहम, वंदे मातरम। एक और अजीब तरह की लिखाई डायरेक्शन का नमूना पेश कर देता है। एक जगह Vyankatesh के लिए salman khan कहते हैं इनके लिए तो हम अपनी जान भी दे देंगे खुशी खुशी। पहले salman khan कहते हैं खुशी खुशी, फिर राघव जुयाल कहते हैं खुशी खुशी, फिर जस्सी गिल कहते हैं खुशी खुशी, फिर सिद्धार्थ निगम कहते हैं खुशी खुशी। अरे भाई इतना ही शौक था खुशी खुशी बुलवाने का तो सबसे एक साथ ही बुलवा देते। वहीं पर एक बंदा जमीन पर बेहोश पड़ा होता है, उसे जोश दिलाने के लिए सारे के सारे एक साथ सीटी बजाने लगते हैं। वो उठता है, गुंडों को पीटने लगता है और पीछे से लोग सीटियों का कोरस दे रहे होते हैं। इस बात का कोई सेंस बनता है भला? farhad samji को जरूर लगा होगा। खैर salman khan को अब समझना होगा कि जमाना बदल गया है। सिर्फ अपनी शर्ट उतार कर बॉडी दिखाने से पिक्चर अच्छी नहीं हो जाएगी। ये साल दो हज़ार तेईस है, इसमें उन्नीस सौ पिचासी की फिल्म बनाने का कोई तुक नहीं बनता है। एक लड़की से प्यार हो गया है, फिर उसके परिवार को बचाने पहुंच गए हैं। अकेला आदमी दर्जनों मुस्टंडे को भुरता बना देता है। ये सैकड़ों दफा हम बॉलीवुड की फिल्मों में देख चुके हैं। सिर्फ salman khan के एक्शन के दम पर अगर फिल्म को चलानी है तो कैसे चलेगी? कुछ दिन पहले हमने बॉलीवुड लाइव में एक खबर पढ़ी थी, इसमें बताया गया था कि अक्षय कुमार के फैंस ने ओपन लेटर लिखकर हेरा फेरी थ्री में farhad samji को हटाने की गुजारिश की। Kisi ka Bhai Kisi ki jaan देखकर लगता है कि ठीक ही गुजारिश की थी भैया। इस फिल्म को देखने के बाद सच्चे salman khan के फैंस भी निराश होंगे। आप भी अपना सिर धुनना चाहते हो तो जाइए सिनेमाघर में पिक्चर देख डालिए। मेरा तो मानना है कि थोड़ा दर्शकों पर भी अत्याचार कीजिए कम। वंदे मातरम।
तो दोस्तों इस फिल्म में आपको हर डायलॉग के पीछे वंदे मातरम मिलेगा। तो भैया वंदे मातरम कहने से किसी भी फिल्म में देशभक्ति नहीं आ जाती है। इन्हीं सभी चीज़ों की वजह से अक्षय कुमार अपना सिर पकड़कर बैठे हुए हैं। इस साल उनकी कोई भी Movie नहीं चल पाई है जो कि देशभक्ति के नाम पर अपनी फिल्मों को बेचते थे। तो भैया Salman Khan जी, आपसे ये उम्मीद हमें बिल्कुल भी नहीं थी कि आप इस तरह की एक फैमिली ड्रामा लेकर आएंगे, जिसे देखने के बाद हमें ऐसा सोचना पड़ेगा कि भैया ये क्या ही देख लिया मैंने। तो दोस्तों आपकी क्या है राय इस फिल्म के बारे में, कमेंट करके मुझे जरूर बताना।